Hello friends and welcome back to your own channel Mahi The Techie. तो आपने Amazfit Bip 3 का वीडियो तो देखा ही होगा चैनल पर, तो काफ़ी डिमांड आ रही थी कि यार इसका Bip U के साथ कंपैरिजन बनाओ, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा सिमिलर से फीचर्स हमें देखने को मिल रहे थे दोनों ही स्मार्ट वॉचेस के। तो बड़ा बारीकी से इसका कंपैरिजन बना दिया, मतलब वॉच फेस भी गिन के बता दिए हैं कि भैया कौन सा किस में ज़्यादा है, स्पोर्ट्स मोड तक एक एक अंदर घुस के चेक कर लिया। तो मतलब बिल्कुल बारीकी से डिटेल्ड में इनका दोनों का कंपेरिजन बना दिया है, क्योंकि दोनों ही काफ़ी ज़्यादा सिमिलर टाइप की स्मार्ट वॉचेस हैं, ताकि आपको जानने में मदद मिल सके कि कौन सी स्मार्ट वॉच लेना आपके लिए ज़्यादा बेटर होने वाला है। तो चैनल पर नए हैं दोस्तों तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो अच्छी लगे तो लास्ट में लाइक कमेंट एंड शेयर भी ज़रूर करें। So let's start with the video. तो ये देखिए दोनों वॉचेज ही काफ़ी खूबसूरत लगती हैं देखने में। डायल जो है बड़ा है आपका Bip 3 का और Bip U का डायल छोटा है। बीजल सबसे बड़े हमें Bip U में देखने को मिलते हैं। बॉडी दोनों की ही पॉलीकार्बोनेट की हमें देखने को मिल जाती है। सेंसर्स की प्लेसिंग भी आप देख सकते हैं। उसके अलावा अगर बात करते हैं स्ट्रैप की, तो दोनों में ही आपको 20 एम एम का सिलिकॉन का स्ट्रैप देखने को मिल जाता है। Bip 3 में टेक्सचर डिज़ाइन का स्ट्रैप हमें देखने को मिलता है और उसके साथ साथ गोरिल्ला ग्लास प्रोटेक्शन हमें देखने को मिलती है Bip U में। Bip 3 और Bip U दोनों के अंदर आपको ट्रांसफ्लेक्टिव डिस्प्ले भी देखने को मिल जाता है। उसके बाद अगर हम स्क्रीन की बात करें तो 1.69 इंचेस का TFT display Bip 3 में है और Bip U में आपको 1.40 इंचेस का हाई रिजोल्यूशन डिस्प्ले है। तो आप कलर का डिफरेंस देख सकते हैं। Bip U में रेड कलर काफ़ी अच्छे से रेड ही लग रहा है, लेकिन Bip 3 में जो है थोड़ा सा वो फेडेड नजर आ रहा है। तो डिस्प्ले Bip U का ज़्यादा अच्छा है। उसके बाद वेट की अगर हम बात करते हैं दोस्तों, Bip 3 का वेट जो है वो मिलेगा 33 ग्राम्स और उसके बाद Bip U का वेट जो है 31 ग्राम्स। पहन के देख रहे हो दोस्तों, Bip 3 का डायल जो है थोड़ा सा बड़ा है लेकिन काफ़ी कॉम्पैक्ट साइज का है, तो ये हर रिस्ट पर सुटेबल लगने वाली है। लेकिन आपकी किड्स वाली रिस्ट है, बिल्कुल छोटे बच्चों की अगर बात करें वो उस पर थोड़ी सी बड़ी लग सकती है। रेज टू वेकअप का रिस्पॉन्स इसका काफ़ी अच्छा है, आधे सेकंड से भी कम समय में जो है डिस्प्ले वॉच का। Bip U जो है छोटी और मीडियम रिस्ट पर काफ़ी अच्छी लगेगी, बड़ी रिस्ट पर जो है छोटी लग सकती है। रेज टू वेकअप का रिस्पॉन्स इसका भी काफ़ी ज़बरदस्त है। अब जरा फीचर्स की अगर हम बात कर लेते हैं, देखिए ऊपर से नीचे स्वाइप करते हैं तो आपको सारे ही सेम ऑप्शन दिखाई देते हैं जो कि दोनों वॉचेस में काफ़ी कॉमन है। उसके बाद साइड में स्वाइप करते हैं तो यहाँ भी आपको सेम ही ऑप्शन दिखाई देंगे, heart rate, S P O two, stress monitor, P A I enable health tracking, weather updates और ये म्यूजिक कंट्रोलर के बाद जो है अलार्म्स फालतू आ गया था Bip U में, वो आप अपना जो है कस्टमाइज़ कर सकते हैं ऐप के थ्रू। बाकी अंदर के भी जो बटन दबा के फीचर्स आते हैं वो भी सारे सेम ही है, cycle tracking, to do list, alarm, settings, more alarm, मतलब सारी चीज़ें जो है सेम ही आप सेम ही तरीके से सेट कर सकते हैं। स्क्रीन आउट टाइम भी दोनों का सेम ही है, मतलब किसी भी फीचर में कोई भी डिफरेंस नहीं है।
सरफेस के अगर हार्ट रेट मॉनिटर की बात करते हैं, देखिए दोस्तों, तो Bip 3 जो है उसका फास्ट उसने पहले ही मना कर दिया, लेकिन Bip U घूमे ही जा रही है। और आप मानेंगे नहीं, मैंने 5 बार Bip 3 का मेजर कर लिया और उसने फेल दिखाई, लेकिन Bip U जो है घूमे ही जा रही थी, घूमे जा रही थी और उसने बहुत ज़्यादा टाइम लिया, लेकिन लास्ट में मेजरमेंट फेल ही दिखाया। अब सॉरी ये फोटो थोड़ी ब्लर हो गई है, लेकिन हार्ट रेट की एक्यूरेसी Bip U की भी काफ़ी अच्छी है, 79 वॉच में, 78 ऑक्सीमीटर में। और SpO2 की रीडिंग की बात करते हैं, उसमें तो वैसे कहता हूँ विश्वास मत करो, तो यहाँ पे एक पॉइंट का डिफरेंस देखने को मिला है। वहीं अगर हम Bip 3 की रीडिंग्स की बात करते हैं तो उसकी भी काफ़ी कंसिस्टेंसी है, लेकिन जिस स्पीड में ऑक्सीमीटर में चेंज हो रही थी, वॉच में जो है कंटिन्यूस हार्ट रेट मॉनिटरिंग नहीं होती है, वो एक बार की रीडिंग शो करता है, तो आपको कभी कभी 2-4 पॉइंट्स का डिफरेंस देखने को मिल सकता है। बाकी दोनों ही वॉचेस में बायोट्रैकर PPG 2 सेंसर लगा हुआ है, जिससे कि एक्यूरेसी काफ़ी अच्छी निकल के आती है। SpO2 की एक्यूरेसी भी जो है हमें Bip 3 की काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है। स्पोर्ट्स मोड की बात करें तो दोनों में आपको 60 प्लस स्पोर्ट्स मोड का सपोर्ट देखने को मिल जाता है और कोई भी डिफरेंस नहीं है। एक एक स्पोर्ट्स मोड दोनों वॉचेज में सेम ही है, मैंने खुद जाके चेक कर लिया है। अंदर कैटेगरी वाइज गया तो वहाँ पे भी 3 है, इंडोर में तो वहाँ भी 3 ही दिखे, मतलब सब कुछ आपको सेम ही देखने को मिलेगा स्पोर्ट्स मोड के अंदर। उसके बाद अगर हम बात करते हैं दोनों ही वॉचेज में आपको कनेक्टेड जीपीएस का सपोर्ट देखने को मिल जाता है और नीचे आप सेटिंग्स में जाएंगे तो दोनों में ही सेम ऑप्शन है। आप ऑटो पॉज चाहते हैं नहीं चाहते वर्कआउट का, कि रियल टाइम ग्राफ किस चीज़ का चाहते हैं, डेटा डिस्प्ले के ऑप्शन दो दोनों में ही मतलब बिल्कुल ये सेम टू सेम जो यूआई हमें देखने को मिल जाता है। स्टेप काउंटर की बात करें 500 स्टेप चला तो Bip 3 ने 479 कैप्चर किए एंड Bip U ने 483 कैप्चर किए। डिस्टेंस की अगर बात करते हैं तो Bip 3 0.30 kilometres and Bip U थोड़ा सा हायर साइड पे 0.33 और कुछ ऐसा रूट में भी बना आ जाता है। उसके बाद में दोबारा से 500 स्टेप चला तो अगेन 479 Bip 3 ने एंड 482 कैप्चर किए Bip U ने। और अगर हम डिस्टेंस की बात करते हैं तो वहाँ पे 0.3 किया Bip 3 ने सेम और 0.32 आया Bip U के अंदर। और उसके बाद मैं जब फाइनली कंक्लूड किया 700 स्टेप्स पे तो यहाँ एक्यूरेसी काफ़ी अच्छी होगी, 695 दोनों ही वॉचेस ने कैप्चर किए और डिस्टेंस भी है दोनों का लगभग लगभग सेम था, 0.46 Bip 3 एंड 0.49 Bip U का, और ये रूट मैप बना आ जाता है।
तो इन दोनों ही वॉचेस में आपको सेम वन ईयर वारंटी देखने को मिलती है दोनों ही अमेज़फिट की तरफ से। और वारंटी की बात से मुझे याद आया कि मेरे पास इतनी सारी स्मार्ट वॉचेज इकट्ठी हो जाती है तो ट्रैक करना बड़ा मुश्किल हो जाता है कि भैया कौन सी स्मार्ट वॉच की वारंटी कब एक्सपायर हो रही है। तो मैंने आपको याद होगा एक Wevouch एप्लीकेशन के बारे में बताया था जिसमें जाके आप अपने सारे के सारे बिल्स की जो है कॉपी अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद अगर किसी भी चीज़ में कोई प्रॉब्लम आती है उस प्रोडक्ट में तो आप उस ऐप के थ्रू ही एक टिकट रेस कर सकते हैं, जिससे कि आपकी जो कंप्लेंट रजिस्टर हो जाती है। आपको बार बार गूगल में जाके या बॉक्स ढूंढने की ज़रूरत नहीं है कस्टमर केयर का नंबर देखने के लिए। वारंटी कब ख़त्म होने वाली है उसका भी पहले अलर्ट आना शुरू हो जाता है। अगर आपने कोई एएमसी कराई हुई है तो उसकी भी डिटेल्स उसमें आप फिल कर सकते हैं और उसकी भी डेट आती रहती है कि भैया अब आपकी जो एएमसी जो है रिन्यूअल का टाइम आने वाला है। तो काफ़ी काम की एप्लीकेशन है Wevouch, मैं इसका अच्छे से काफ़ी यूज़ कर रहा हूँ, तो डे टू डे लाइफ के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल एप्लीकेशन है। और अगर आप मेरे दिए हुए कोड से आप इसको इंस्टॉल करते हैं तो इससे आपको एक्स्ट्रा टिकट्स मिल जाएंगी, तो जिससे आपके पैसे भी बचेंगे, प्लस आप ज़्यादा टिकट जो है डाल पाएंगे कंप्लेंट के लिए।
वॉच फेसेस की बात करें दोस्तों देखिए तो बिल्ट इन वॉच फेसेस में दोनों में ही आपको एडिटेबल वॉच फेस दो दो देखने को मिल जाते हैं, लेकिन वॉच के अंदर जो है Bip U में थोड़े ज़्यादा वॉच फेस स्टोर होते हैं। उसके बाद अगर हम बात करते हैं mobile app की तो उसके अंदर आपको Bip U में 80 के करीब वॉच फेस देखने को मिलते हैं और Bip 3 में आपको 50 प्लस वॉच फेसेस देखने को मिल जाते हैं। दोनों ही में आपको कस्टम वॉच फेस का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। आउटडोर विजिबिलिटी दोस्तों दोनों ही वॉचेस की काफ़ी अच्छी है, लगभग 400 निट्स की ब्राइटनेस हमें दोनों में देखने को मिल जाती है और Bip 3 का मुझे थोड़ा सा ज़्यादा ब्राइट डिस्प्ले इसमें देखने को मिल रहा है। डस्ट एंड वाटर प्रूफिंग की अगर हम बात करते हैं तो देखिए दोनों ही वॉचेस 5 ATM पर आती है, मतलब 50 मीटर तक गहरे पानी में आप इनको लेके जा सकते हैं। स्विमिंग के लिए दोनों ही वॉचेस आइडियल हैं। की बात करें तो देखिए इसमें कोई लैग देखने को नहीं मिला, प्लस इसके अंदर आपको कॉल साइलेंट का भी ऑप्शन मिलता है। आप वॉच के थ्रू अपने फ़ोन की रिंगटोन को साइलेंट कर सकते हैं। उसके साथ साथ एक बार दोबारा दिखाता हूँ आपको, जब कॉल आती है तो आप प्रीसेट क्विक रिप्लाईज का भी यूज़ कर सकते हैं ताकि आप एक मैसेज भेज दें कि भैया आप कहीं बिजी हैं या किसी मीटिंग के अंदर है। सेम Bip U में भी आपको कॉल साइलेंट का ऑप्शन देखने को मिलता है और प्रीसेट क्विक रिप्लाईज का भी ऑप्शन देखने को मिलता है। तो यहाँ पे भी दोनों वॉचेस ने काफ़ी अच्छा काम किया है। नोटिफिकेशन लेंथ की बात करें तो दोनों ही वॉचेस की सेम है। दोनों ही वॉचेस में आप बड़े बड़े मैसेजेस को पढ़ सकते हैं, मतलब कम से कम 40-50 लाइन का व्हाट्सएप का मैसेज इसमें आ जाता है। और उसके बाद बात करते हैं हिंदी नोटिफिकेशंस की, तो हिंदी नोटिफिकेशन का सपोर्ट जो है वो दोनों ही वॉचेस में हमें देखने को नहीं मिलता। स्लीप ट्रैकर की बात करें तो दोनों का ही काफ़ी ज़बरदस्त, और मैंने आपको बताया भी था कि अमेज़फिट एंड ऑनर का स्लीप ट्रैकर काफ़ी अच्छा होता है। तो आप देख सकते हैं सिर्फ दो मिनट का दोनों की स्लीप में जो डिफरेंस नज़र आ रहा है, तो यहाँ पे काफ़ी अच्छा काम किया दोनों ही वॉचेस। स्कोर का भी लगभग लगभग सेम ही हमें नज़र आता है। उसके बाद जो थोड़ा सा डिफरेंस मुझे लगा वो लगा है डीप स्लीप के अंदर, एक जगह आ रही है नाइनटीन परसेंट, एक जगह आ रही है ट्वेंटी टू परसेंट, वरना हर जगह जो है डेटा काफ़ी अच्छे से कैप्चर हुआ है। बैटरी बैकअप में देखिए Bip 3 ने बाजी मार ली है। टू एट्टी एम एच की बड़ी बैटरी इसमें देखने को मिलती है, चार से पाँच दिन हैवी यूसेज एंड सात से आठ दिन नॉर्मल यूसेज में। Bip U के अंदर टू ट्वेंटी फाइव एम एच की छोटी बैटरी है, थ्री से फोर डेज हैवी एंड फाइव से सिक्स डेज नॉर्मल यूसेज में। उसके अलावा बैटरी आपकी बहुत जल्दी ड्रेन होगी अगर आप twenty four by seven heart rate monitor को एक मिनट पे सेट करते हैं तो फिर तो बैटरी बैकअप बहुत जल्दी रिड्यूस होता है।
तो वीडियो तो आपने देख लिया होगा दोस्तों, बहुत माइनर माइनर डिफरेंसेस हैं इन दोनों वॉचेस के बीच में। तो सबसे पहले आपको बताता हूँ कौन सी वॉच किस चीज़ में आगे निकल रही है। तो Bip U की अगर हम बात करते हैं तो उसके अंदर आपको सबसे बड़ी बात हाई रिजोल्यूशन डिस्प्ले देखने को मिल रहा था three twenty into three zero two pixel के रिजोल्यूशन के साथ में। गोरिल्ला ग्लास प्रोटेक्शन भी देखने को मिलती है। ज़्यादा वॉच फेसेस है mobile app के अंदर, लगभग सेवेंटी एटी के करीब है, और वॉच के अंदर भी तीन से चार वॉच फेस आप स्टोर कर सकते हैं। साथ के साथ इसमें जो है कस्टम वॉच फेस जो है वो दो एक्स्ट्रा लग जाते हैं, मतलब इसकी ऐप में चार दिखते हैं, जबकि Bip 3 के अंदर वो दो ही हमको नज़र में आते हैं। अब आपको बताते हैं कि Bip 3 किस चीज़ में आ गया। देखिए Bip 3 का एक तो जो टेक्सचर स्ट्रैप है वो काफ़ी अच्छा लगता है, इसकी लुक भी काफ़ी अच्छी है अगर मैं Bip U से कंपेयर करता हूँ। उसके बाद इसमें आपको बड़ी स्क्रीन साइज देखने को मिल जाती है, प्लस ये जो हार्ट रेट का जो फेल होने का था वो बड़ी फास्ट शो करता है एज़ कंपेयर टू Bip U. बाकी सेंसर्स की बात करें या एक्यूरेसी की बात करें, दोनों की ही काफ़ी अच्छी है। Bip U का डिस्टेंस थोड़ा सा हायर साइड पर रिकॉर्ड हो रहा था, उसका रीज़न मुझे पता नहीं है। तो बारी आती है वर्डिक्ट की। देखिए आपकी रिक्वायरमेंट के ऊपर डिपेंड है, वॉचेस दोनों अच्छी हैं। और अगर मैंने जो इनका डिस्प्ले का कंपैरिजन दिखाया था दोनों को, तो हाई रिजोल्यूशन और टीएफटी में इतना ज़्यादा फ़र्क देखने को नहीं मिल रहा था, कलर कॉन्ट्रास्ट का थोड़ा सा फ़र्क था। उसके अलावा इसकी जो ब्राइटनेस है और इसकी जो क्लैरिटी है उससे जो है TFT display, HD display इसमें काफ़ी अच्छा देखने को लग रहा था। तो मेरे हिसाब से 3499 इसका जो प्राइस है, अगर आप चाहते हैं एक अच्छी लुक्स वाली वॉच, अच्छी एक्यूरेसी वाली वॉच, बड़ी स्क्रीन के साथ में लाइट वेट भी हो, सारे सेंसर्स अच्छे से काम करें, तो आप ज़रूर इस वॉच को चेकआउट कर सकते हैं। और अगर आपकी स्मॉल रिस्ट है, आपको बड़ा डायल पसंद नहीं है और आप एक हाई परफॉर्मेंस स्मार्ट वॉच चाहते हैं, तो आप ज़रूर Bip U को जाके ले सकते हैं। दोनों ही वॉचेस को लेने में मुझे कोई बुराई नहीं लग रही है, दोनों ही अपनी जगह ठीक है। बस ये कि थोड़ा ओल्ड मॉडल हो गया है और ये जो है न्यू मॉडल है, तो इसमें मेरे ख्याल से फ्यूचर में ज़्यादा अपडेट्स आने के चांसेस होंगे एज़ कंपेयर टू Bip U। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो पसंद है। अगर आपकी कंफ्यूजन भी ज़रूर दूर हुई होगी, आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपका फिर भी कोई क्वेश्चन है, सुझाव है। मिलेंगे अगले वीडियो में एक धमाकेदार अनबॉक्सिंग के साथ टी रेक्स 2 की। तब तक के लिए बने रहिए मेरे चैनल पर। Bye bye.